उत्तर प्रदेश बीजेपी के अंदर क्या चल रहा है और क्या उत्तर प्रदेश के प्रदेश नेतृत्व को केंद्र के नेतृत्व ने, संघ ने उसी के हाल पर छोड़ दिया है? कोई खोज खबर है ही नहीं। जिस नेता का जो मन आता है वो वही कर रहा है, या फिर ये बस कोरी कल्पना है, अफवाह है, इसका वास्तविकता से कोई लेना देना ही नहीं है। जानकारी के लिए बता दें, दुनिया के कई सारे देशों में इस बात की चर्चा हो रही है कि उत्तर प्रदेश को yogi adityanath ने बदल दिया है। उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन सबसे बड़ा हो गया है। हमेशा इस देश को कलंकित करने वाला जो मामला था कि यूपी में गुंडागर्दी है, वो अब खत्म हो गई है। सबसे बड़ी समस्या का यानी कि हल हो गया है। अब law and order yogi adityanath ने कंट्रोल करके दिखा दिया है। yogi adityanath ने उत्तर प्रदेश में एफडीआई को बढ़ावा दिया और दुनिया भर से निवेशक अब उत्तर प्रदेश में आ रहे हैं और उसका एक बड़ा कारण है केवल और केवल कानून व्यवस्था। लेकिन लोकसभा चुनाव नतीजों के बाद से लोग इस बात की चर्चा करने लगे हैं और कुछ लोग इस बात की जिम्मेदारी तय करना चाहते हैं कि यूपी में जो सीटें कम हुई उसके जिम्मेदार केवल yogi adityanath हैं। और उत्तर प्रदेश में बड़ी राजनीतिक रोटियां सेकी गई, बड़ी कॉन्स्पिरेसी की तस्वीर सामने आई। बाद में बताया गया कि bjp के केंद्रीय नेतृत्व ने और संघ ने इसको संभाल लिया है। दो बड़े नेताओं के बीच बड़ी बात की गई कि उत्तर प्रदेश के जो डिप्टी सीएम है keshav prasad maurya और yogi adityanath के बीच बात नहीं बन रही। केशव दिल्ली आए, दिल्ली दरबार में उनकी मुलाकात नड्डा साहब से हुई और वो लखनऊ गए। लेकिन लखनऊ लौटने के बाद जिस तरीके से चीजें सामने आ रही हैं वो सवाल खड़े कर रही हैं। बड़ी बात यह कि keshav prasad maurya लगातार मुलाकात कर रहे हैं, नेताओं का किसी से मिलना जुलना कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन मुलाकात का दौर चलते रहना एक अंतराल के लिए ये बड़े सवाल खड़े करता है। keshav prasad maurya समिति की बैठक में कहते हैं कि कार्यकर्ताओं की अनदेखी हुई। बयान में कहा कि संगठन सरकार से बड़ा है, बड़ा था और बड़ा रहेगा। उन्होंने बराबरी की बात नहीं की और उस समय मंच पर bjp का केंद्रीय नेतृत्व खुद नड्डा साहब और चीफ मिनिस्टर yogi adityanath खुद बैठे हुए थे। लेकिन सवाल ये कि नेता के यहाँ जब भीड़ जुटने लगे, नेता के यहाँ जब आने जाने वालों का तांता लगने लगे, तो इसके दो मायने होते हैं। पहला मायना ये कि कई बार पता लग जाता है कि नेताजी का प्रमोशन होने वाला है तो शुभचिंतक लाइन लगाते हैं, शुभकामनाएं देते हैं। दूसरा केस ये कि ये लगता है कि नेताजी का डिवोशन होने वाला है तो भी लोग आते हैं मिलने के लिए। केशव मौर्य के यहाँ बताया जा रहा है कि बड़े नेताओं की मिलने वालों की लाइन लगी हुई है, बड़ी सी लाइन है। keshav prasad maurya पिछले 48 घंटों में जो कुछ उन्होंने ट्वीट किया आप देखेंगे तो आपको ये समझ आएगा कि उत्तर प्रदेश में आखिर चल क्या रहा है। और एक और बात, नेता जब इतने सारे लोगों से मिलने लगे और तस्वीर जारी करने लगे, इसका एक और मतलब होता है नेता अपनी पावर दिखा रहा है, नेता शक्ति प्रदर्शन कर रहा है, लोग इससे भी जोड़कर चलते हैं। सवाल ये कि keshav prasad maurya पिछले 40 या 48 घंटों में कुछ ट्वीट्स हैं, ये ट्वीट वो हैं जो आप पिछले चार या पाँच साल का keshav prasad maurya का ट्विटर खंगालेंगे तो एक साल के अंदर कई लोग मिलने आ रहे हैं। उत्तर प्रदेश की राजनीति में ये वो मौका है जब लोग तरह-तरह की कहानियां गढ़ रहे हैं yogi adityanath और keshav prasad maurya को लेकर। keshav prasad maurya दिल्ली लौटते हैं और कई फोटोज वायरल होते हैं। और एक और बात ये कि योगी जी के नेतृत्व में काम नहीं करना चाहता, keshav prasad maurya ने ये साफ तौर पर कह दिया है। ये कहा कि मैं ऐसे काम नहीं करना चाहता, मैं नहीं कर सकता। मिलने की जो फ्रीक्वेंसी इतनी तेज चल रही है, जो भीड़ keshav prasad maurya के साथ है, सवाल ये कि क्या स्वतः विधायक हैं जो खुद जाकर केशव जी से मिलना चाहते हैं या फिर ये मैसेज भिजवाया गया है केशव जी की तरफ से कि आइए मुलाकात का होना जरूरी है। बता दें कि फिलहाल केशव प्रसाद का लगातार मीटिंगें करना, कई लोगों से मिलना, कुछ ही महीनों में इतनी मीटिंग्स करना कि ये साफ नजर आए कि yogi adityanath से केशव प्रसाद खुश नहीं हैं, उन्हें फेर बदल चाहिए। दिल्ली तक वो जा रहे हैं, योगी से नहीं मिल रहे, मीटिंग कर रहे हैं, योगी को नहीं बुला रहे, योगी के खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं, संगठन को लेकर कह रहे हैं कि संगठन सरकार से बड़ा है। तो साफ बात यह कि योगी जी अब जाल में फंसना नहीं, शिकारी आएगा, जाल बिछाएगा और सिस्टम हिला देगा। ऐसा कुछ नहीं होगा। उत्तर प्रदेश में कुछ बड़ा होगा जो कि yogi adityanath के हाथों ही होगा। ऐसी ताज़ा तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए आप देखते रहें apna uttar pradesh.